मैं समझता हूँ बहुत ही एक अच्छी पहल है जो सर सैयद के ऊपर ये फिल्म बनाई जा रही है। Sir Syed's biggest contribution I feel is that he tried to bring the downtrodden Indians that uh, included both Muslims, Hindus and others in the country to get educated, because uh, uh, he was of the opinion uh, that for the development of any country and society, the education has to be there, and education can play very important role uh, in the uh, uh, sort of understanding uh, the problems that are around, and uh, also it will be a key to bring uh, betterment of the society, both economically as well as uh, uh, in terms of uh, uh, knowledge based and uh, uh, understanding between different communities and uh, also between uh, one country and the other. So he has been champion uh, to start with uh, to call both Indians, uh, Hindus and Muslims as two eyes of the country. कि मुसलमान और हिंदू जो हैं वो हिंदुस्तान की दो आँखें हैं और एक भी आँख में अगर तकलीफ़ होगी तो दूसरे आँख से भी आंसू निकलेगा। तो वो बड़ी अच्छी बात है जो मैं समझता हूँ कि वो सोसाइटी को इस तरह की चीज़ों के बारे में बताया जाए। और मैं बहुत कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ N S Films को जो ये एक नई फिल्म बना रहे हैं। जिस तरह गांधी जी पे बनी थी फिल्म, रिचर्ड एटनबरो ने बनाया था, और अब ये N S Films जो है वो Neelofer Shama साहिबा और उनके कलीग्स जो सर सैयद का एक टॉपिक उन्होंने लिया है जो बहुत रिलेवेंट है और ख़ास करके आज के दौर के लिए वो और भी रिलेवेंट हो जाता है, जिसमें हमारी गवर्नमेंट और हमारे जो भी कारकुन हैं वो इस बात को मानते हैं कि पढ़ाई सबसे ज़रूरी चीज़ है और उसमें ख़ास करके जो डाउन ट्रॉडन्स हैं, जो लोग अंडर प्रिविलेज्ड हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले। उसमें इंक्लूडेड है इवन फीमेल्स। ये भी चीज़ थी कि उनका ये कहना था कि आप रिलीजन एक हाथ में रखें और साइंस के साथ रिलीजन का होना चाहिए, ताकि आप अपनी रिसर्च भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा तहकीक करें और साथ में अपने रिलीजन को नहीं भूलें। रिलीजन के मतलब ये भी है कि आपका रूट्स भी उसमें इन्वॉल्व है।